हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज का वीडियो होने वाला है अपकमिंग Marvel movies के ऊपर। तो जैसे कि पिछली वीडियो मैंने बनाई थी how to watch Marvel movies in order, ये वीडियो पे आप लोगों का बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स रहा। तो ये सोचते हुए मैं सोचा क्यों ना अपकमिंग मूवीज के ऊपर भी एक वीडियो बनाया जाए। तो अगर अभी तक किसी ने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए। अगर आपको पुरानी फिल्में सीक्वेंस वाइज देखनी है तो कौन से सीक्वेंस में देखनी चाहिए डिटेल में आपको पता चल जाएगा। और जो लोग एक्साइटेड है अपकमिंग मूवीज के बारे में अपडेट जानने के लिए वो इस वीडियो को देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अपकमिंग Marvel movies में मैं Marvel Cinematic Universe and Sony Spiderman universe इन दोनों के बारे में बात करूंगा। अभी Marvel Cinematic Universe और सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स क्या है ये अगर आपको नहीं पता है तो आपको एकदम मोटे मोटे तौर पे बताता हूँ कि Venom, Venom 2 और Morbius ये तीन फिल्में जो है वो सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स की है, वो Marvel Cinematic Universe की नहीं है। इसलिए मैंने मेरी पुरानी वीडियो में इनका जिक्र नहीं किया था, लेकिन इस वीडियो में मैं जरूर करूंगा क्योंकि वो वीडियो रिलीज करने के बाद मेरे को कई सारे लोगों ने कमेंट किया कि भाई आप Venom को भूल गए, Venom को हम कौन सी सीक्वेंस में देखें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि Venom Marvel Cinematic Universe का हिस्सा है जबकि वो नहीं है। लेकिन कोई बात नहीं, इस वीडियो में हम Venom का भी अपडेट दे देंगे और सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स की जितनी भी फिल्में आने वाली है उनके बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। अगर आप उन सारी चीजों से अपडेटेड रहना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। तो सबसे पहली फिल्म आने वाली है blackpanther wakanda forever 11 नवंबर 2022 में। तो हालांकि ये ओरिजिनल ब्लैक पैंथर का सीक्वल होने वाली है और इस फिल्म में आपको सबसे बड़ा चेंज देखने को मिलने वाला है वो ये है, ब्लैक पैंथर के जो लीड एक्टर थे जिन्होंने ब्लैक पैंथर का कैरेक्टर निभाया था चैडविक बोसमन, इनकी avengers एंड गेम के बाद कैंसर के वजह से मौत हो चुकी है और इस वजह से इस फिल्म के लीड में एज अ ब्लैक पैंथर का कैरेक्टर कौन निभाने वाला है वो हमें अभी तक कुछ क्लियर नहीं पता चला है। अभी सेकंड नंबर पे आएगी क्रेवन द हंटर थर्टींथ जनवरी 2023 को। ये सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स की फिल्म रहने वाली है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स में कोई भी स्पाइडरमैन की इंडिविजुअल फिल्म अभी तक ना आई है, ना अभी तक किसी फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ है। लेकिन जितनी भी फिल्में आ रही है वो एक्चुअली स्पाइडरमैन के यूनिवर्स के विलेंस है उनकी फिल्में आ रही है, जैसे Venom हो गया, Morbius हो गया, वैसे क्रेवन द हंटर फिल्म आने वाली है। तो इसके बाद थर्ड नंबर पे आने वाली है Ant Man and the Wasp Quantumania. ये सेवनटीन्थ फरवरी 2023 को रिलीज होने वाली है। तो हालांकि ये Ant Man and the Wasp and Avengers Endgame का सीक्वल होने वाली है, तो यहाँ पे एग्जैक्टली क्या चीजें डिफरेंस होने वाली है वो हमें कुछ पता नहीं है। लेकिन ये फिल्म अगर आप मेरी पुरानी वीडियोस देखते आ रहे होंगे तो आपको पता ही है कि एंट मैन इस सीरीज की मेरी फेवरेट फिल्म रह चुकी है, तो ये देखने में बहुत मजा आने वाला है। इसके बाद फोर्थ नंबर पर रिलीज होने वाली है Guardians of the Galaxy volume 3, fifth May 2023 को ये रिलीज होने वाली है। तो भाई मेरे, अगर ये वॉल्यूम 3 आपको देखना है तो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी का एक हॉलीडे स्पेशल टीवी फिल्म आने वाली है जो 2022 के दिसंबर में रिलीज होने वाली है। अगर आपको ये फिल्म देखनी है तो वो टीवी फिल्म जो आएगी वो आपको पहले देखनी पड़ेगी, क्योंकि उससे डायरेक्टली ये फिल्म कनेक्टेड रहने वाली है। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे आपको देखनी है द मार्वल्स। ये रिलीज होगी 28 जुलाई 2023 को। नाम सुन के ही आप समझ गए होंगे कि ये कैप्टन मार्वल का सीक्वल है, लेकिन अगर आपको ये फिल्म प्रॉपरली समझनी है तो आपको दो सीरीज इसके पहले देखनी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले देखनी है वांडा विजन और दूसरी देखनी है मिस मार्वल। अब ये दो सीरीज देखने का रीजन ये है कि वांडा विजन की एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है जो इस फिल्म में अपने को देखने को मिलेगी, और मिस मार्वल का जो कैरेक्टर निभा रही है मिस मार्वल, वो भी लड़की आपको इस फिल्म में देखने को मिलने वाली है। तो भाई क्या कनेक्शन रहेगा वो हमें नहीं पता है, लेकिन वो कनेक्शन आपको समझ में आए इसलिए आपको इस सीरीज देखनी जरूरी है। इसके बाद सिक्स्थ नंबर पे आपको देखनी है मदाम वेब। ये रिलीज होने वाली है सिक्स अक्टूबर 2023 को। ये sony spiderman universe की फिल्म होने वाली है। जैसे कि मैंने पहले बताया वैसे ही ये भी एक स्पाइडरमैन यूनिवर्स की विलन है। तो ये एक इंडिविजुअल फिल्म है, शायद इनको ये लोग Venom वगैरह ये सब फिल्मों के साथ कनेक्ट करने वाले। क्या है सिचुएशन अभी तो कुछ पता नहीं है, जब फिल्म आएगी तब हमें इस सारी चीजों का अंदाजा आ जाएगा। इसके बाद सेवन नंबर पे आने वाली है ब्लेड। थर्ड नवंबर 2023 को ये फिल्म रिलीज होने वाली है। अगर आप में से कईयों ने पुरानी ब्लेड की एक ट्रायोलॉजी थी वो अगर देखी होगी तो समझ लीजिए कि ये उसका रिबूट है। इसको बिल्कुल ही अलग तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे Marvel Cinematic Universe वाले। और भाई जब ये लोग कोई फिल्म को हाथ में लेते हैं तो इसको एक ग्रैंड लेवल पे लेके जाते हैं। तो जो पुराने ब्लेड फिल्म के फैन होंगे उनको तो मजा ही आने वाला है फिल्म देखने में, और जिन्होंने नहीं देखी है ब्लेड फिल्म उनके लिए तो भाई एक नया एक्सपीरियंस होने वाला है। इसके बाद एट नंबर पर रिलीज होने वाली है एल मुएर्टो। ये ट्वेल्थ जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली है। ये भी sony spiderman universe का हिस्सा है। इस कैरेक्टर के बारे में मुझे पर्सनली इतनी कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन अगर आप कॉमिक्स वगैरह पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा कि ये कैरेक्टर क्या करता है क्या नहीं है। लेकिन ये भी एक तरह का एंटी हीरो है। ये एग्जैक्टली स्पाइडरमैन जैसा प्रॉपरली हीरो नहीं है, लेकिन उसी के यूनिवर्स का एक कैरेक्टर है। उसके बाद नाइन नंबर पे आएगी Captain America New World Order. ये थर्ड मई 2024 को रिलीज होने वाली है। तो गाइज एक चीज बता दो आपको, कैप्टन अमेरिका का क्या एंडिंग हुआ था द avengers एंड गेम में आपको पता होगा। मैं आपको यहाँ पे स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूँ इसलिए नहीं बताऊंगा। लेकिन एक सीरीज है जो द एंड गेम के बाद आई थी, the Falcon and the Winter Soldier, ये आपको देखनी जरूरी है क्योंकि कैप्टन अमेरिका की कहानी द एंड गेम में एक अलग वे में चली जाती है और फैल्कन एंड विंटर सोल्जर जो है उनकी एक कहानी अलग वे में चली जाती है। तो उनका बीच में क्या-क्या डेवलपमेंट हुआ है वो अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो भी फिल्म आने वाली है, अब ये, ये यूनिवर्स की है क्योंकि ये मल्टीवर्स सैगा चल रही थी या किसी और यूनिवर्स की कहानी होने वाली है, इस चीज के बारे में हमें कुछ भी अंदाजा नहीं है। तो जब फिल्म आएगी तब पता चलेगा, लेकिन उसके पहले आप the Falcon and the Winter Soldier जरूर से देख लीजिएगा। उसके बाद टेंथ नंबर पर रिलीज होने वाली है थंडरबोल्ट्स, ये रिलीज होने वाली है 26 जुलाई 2024 को। इसके बाद इलेवेंथ नंबर पर रिलीज होने वाली है फैंटास्टिक फोर, 8 नवंबर 2024 को ये फिल्म रिलीज होने वाली है। तो जिन्होंने भी पुरानी फैंटास्टिक फोर देखी है और जो चाहते हैं कि उसके आगे भी और कुछ देखना है हमें, तो गाइस ये मैं बता दूं कि ये उन सीरीज की रिबूट है, बिल्कुल ही नई कहानी रहेगी, तो उसके साथ इसको आप कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन जो लोग उन फिल्मों को देख चुके हैं और जो एक्साइटेड है फैंटास्टिक फोर के लिए, उनके तो मजे ही मजे होने वाले हैं। उसके बाद ट्वेल्थ नंबर पे आएगी avengers द कैंग डायनेस्टी, ये सेकेंड मई 2025 को रिलीज होगी। तो गाइज इन्होंने, मैं एक चीज बता रहा हूँ कि अब तक चार फेज होने आए हैं, चार, चौथा फेज अभी ये साल के एंडिंग में खत्म हो जाएगा और फिफ्थ फेज भी खत्म होने वाला है, लेकिन दोनों फेज में इन्होंने किसी भी एवेंजर फिल्म को डाला ही नहीं। जैसे आपको पता है कि पहले तीन फेज में चार फिल्में आई थी avengers की, लेकिन अब के दो फेज में एक भी एवेंजर फिल्म नहीं डालती। लेकिन लास्ट का जो फेज होएगा सिक्स्थ फेज, उस सिक्स्थ फेज में बैक टू बैक दो avengers फिल्म आने वाली है। तो उसकी ये पहली फिल्म रहेगी द कैंग डायनेस्टी। उसके जस्ट छह महीने के बाद थर्टींथ नंबर पे avengers की सीक्रेट वॉर्स आने वाली है, जो सेवेंथ नवंबर 2025 को रिलीज होने वाली है। तो भाई जितने भी कॉमिक्स फैन हैं जिनको पता है कैंग डायनेस्टी के बारे में, तो ये एक बहुत पुराना avengers का विलन रह चुका है और जिन्होंने भी जैसे ही ये नाम सुना है वो लोग एक्साइटेड हो गए होंगे। मुझे पता है कि ये फिल्म कब आए, लेकिन यार कुछ नहीं कर सकते, अभी चल रहा है 2022, 2022 भी अभी तक खत्म नहीं हुआ है और ये 2025 में यानी आने वाले तीन साल के बाद ये फिल्में रिलीज होने वाली है। तो भाई अपनी एक्साइटमेंट जो है वो बरकरार रखो, बीच में की सारी फिल्में देख लो ताकि आपको ये कैंग डायनेस्टी और सीक्रेट वॉर्स के लिए आप तैयार रह सको। अभी यहाँ पे ये वीडियो यहीं पे खत्म नहीं होता है, क्योंकि कुछ फिल्में हैं जिनकी Release Date हमको पता नहीं है, बट वो बन रही है और वो बीच में के तीन साल के दरमियान कभी भी रिलीज हो सकती है, तो इसलिए मैंने उनको इन सीक्वेंस में नहीं डाला। अभी आगे मैं आपको बता रहा हूँ, इसका कोई सीक्वेंस मत जोड़िए आप। फोर्टीन अभी एक रिलीज होने वाली है Venom की फिल्म। Venom का जो लेट देयर बी कार्नेज नाम की सेकंड फिल्म आई थी, उसका ये डायरेक्ट सीक्वल रहने वाली है। तो ऑब्वियस है कि जो Venom के फैन हैं उनको ये सुन के बड़ी खुशी हुई होगी। लेकिन जो लोग Venom के पोस्ट क्रेडिट सीन्स देख के जिन्हें लग रहा होगा कि Venom का और स्पाइडरमैन का कुछ मिलन होने वाला है, तो ऐसा फिलहाल तो कुछ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने Venom एंड Morbius की जो वीडियो बनाई है मेरे चैनल पे आप जाके चेकआउट कर सकते हो, उस पर मैंने एक्सप्लेन किया है कि क्यों फिलहाल मिलन होना पॉसिबल नहीं है। उसके बाद 15 नंबर पे मैंने रखी है डेडपूल। तो डेडपूल का फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट जिसने भी देखा होगा मुझे पक्का पता है कि ये फिल्म के लिए वो तरस रहे होंगे। लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे ना कि डेडपूल की इतनी बड़ी हिट फिल्में होने के बाद भी इतने साल तक कोई डेडपूल की फिल्म क्यों नहीं आई है। भाई इसका रीजन ये है कि डेडपूल फिल्म जो है वो एक्समैन सीरीज का हिस्सा थी और उसके राइट्स ट्वेंटी सेंचुरी स्टूडियो है उसके पास थे।
और वो राइट्स MCU ने यानी Marvel Cinematic Universe वालों ने अभी खरीद लिए हैं और फिल्म पे काम चल रहा है। अच्छा, 16 नंबर पे Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings का सीक्वल आने वाला है। अब मुझे ये लग रहा है कि ये जो सीक्वल है ना, ये avengers की जो दो फिल्में हैं उनके पहले ही आएगा, क्योंकि शैंग-ची का जो रोल है वो मुझे लगता है avengers की फिल्म्स में रहने वाला है, तो उसके पहले ये फिल्म आएगी शायद और उसके बाद avengers की दो फिल्में आएंगी। अब ये कब आने वाली है क्या है कुछ अंदाज़ा नहीं है, लेकिन जिन्होंने अभी हाल ही में शैंग-ची फिल्म देखी है उनके लिए ये एक ट्रीट रहने वाली है। उसके बाद सेवनटीन्थ नंबर पे आएगी म्यूटेंट फिल्म आने वाली है। अब ये म्यूटेंट फिल्म आने वाली है, इसके बारे में पूरा का पूरा सस्पेंस बरकरार रखा हुआ है कि भाई इसमें कौन-कौन से म्यूटेंट्स होने वाले हैं। क्या हमारे जो एक्समैन सीरीज में जो कैरेक्टर्स देखे हैं, जो एक्टर्स देखे हैं, क्या वो सारे के सारे यहाँ पे रहने वाले हैं, या ये लोग एक्समैन का पूरा रिबूट करके कुछ अलग ही फिल्म बनाने वाले हैं? ये कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि सेम चीज एक्समैन के राइट्स पहले ट्वेंटी सेंचुरी के पास थे तो उन लोग ने कॉन्ट्रैक्ट किए थे वो एक्टर्स के साथ। क्या अभी MCU वो सारे एक्टर्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कामयाब रह पाएगा या फिर MCU कुछ और सोच रहा है? इस बारे में हमें अभी तक कुछ कंफर्म न्यूज नहीं मिली है, लेकिन फिल्म आने वाली है इतना पक्का है। अब वो एग्जैक्टली एक्समैन की जैसी बनेगी या कुछ उनका अलग प्लानिंग है, ये भी अभी तक क्लियर नहीं हो चुका है। उसके बाद 18 नंबर पे आएगी इटर्नल्स का एक सीक्वल आने वाला है। अब ये भी क्लियर नहीं है कि ये इटर्नल्स का जो सीक्वल है ये avengers फिल्मों के पहले आएगा या बाद में आएगा। और हमने जैसे पुरानी वीडियो में मैंने बोला था कि इटर्नल्स जो है बाकी किसी कॉन्सिक्वेंसेस में हिस्सा नहीं लेते, वो सिर्फ डेविएंट से फाइट करते हैं। तो क्या अगर इटर्नल्स की फिल्म avengers के पहले आई तो क्या आने वाली जो avengers की कैंग डायनेस्टी और सीक्रेट वॉर्स है उसमें हमें इटर्नल्स भी देखने को मिलेंगे? ये एक पूरी रहस्यमय बात है, ये हमें जब फिल्म आएगी तभी पता चलेगा। उसके बाद 19 नंबर पे, ये हालांकि कोई फिल्म अभी तक अनाउंस हुई नहीं है, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैक भाई ने सब कुछ तो बता दिया, लेकिन स्पाइडरमैन 4 के बारे में क्या? तो भाई ये स्पाइडरमैन की जितनी भी सीरीज बनी है ना, क्या पनौती है पता नहीं है, लेकिन इसका फोर्थ पार्ट कभी बनता नहीं है। अभी भी हमें जब Venom और स्पाइडरमैन नो वे होम के जब पोस्ट क्रेडिट सीन हमने देखे तो हमें कहीं पे एक ऐसी आशंका लग रही थी कि भाई स्पाइडरमैन और Venom का एक मिलन होने वाला है और स्पाइडरमैन की फोर्थ फिल्म आने वाली है। लेकिन गाइस जितना मुझे अभी समझ में आ रहा है, स्पाइडरमैन की शायद कोई नई फिल्म नहीं आने वाली है। शायद डायरेक्ट हमको स्पाइडरमैन देखने को मिलेगा avengers की the Kang dynasty और सीक्रेट वॉर्स में। ऐसा मेरा एक अनुमान है, मैं ये क्लियर कट नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऐसा कोई भी अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुआ है। क्योंकि avengers की जो भी फिल्में आने वाली उनके सिर्फ Release Date अनाउंस की हुई है, उनमें कौन-कौन से एक्टर्स रहने वाले हैं, कौन-कौन से कैरेक्टर्स रहने वाले हैं, कुछ अभी तक क्लियर नहीं है। तो अभी थोड़ा वक्त जाने दो, जैसे जैसे कुछ अपडेट आएगा मैं इस चैनल पे डालूंगा। अगर आप उन सारी चीजों से अपडेटेड रहना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। आप मिलते हैं और एक ऐसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।